सभी साथियों को जय हिंद। इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश पुलिस का जो अभी अभी रिक्रूटमेंट आया है, आपको बता दूं कि यूपी पुलिस में एसआई, ASI क्लर्क का अभी अभी वैकेंसी जारी किया गया है। तो अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आप पुलिस डिपार्टमेंट में जॉब करना चाहते हैं, तो ये आपके बहुत ही सुनहरा मौका है। हम आपको भी पूरे डिटेल में बताएंगे कि कितनी वैकेंसी आई है, क्या एलिजिबिलिटी है इसका, क्या फिजिकल मेजरमेंट है। उससे पहले बता दूं कि आप कंटिन्यू इस वीडियो में बने रहिए। आपको बता दूं कि UP police SI confidential, ASI clerk and accountant recruitment अभी अभी जारी किया गया है, उसके लिए भर्ती मांगी गई है। तो सीधा सीधा हम notification पे चलते हैं, आप कंटिन्यू हमारे वीडियो में बने रहिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Kaushik G.S Academy से नहीं जुड़े हैं आप, तो जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि जॉब से रिलेटेड जितने भी अपडेट आते हैं, नए नए वैकेंसी आती है, सबसे पहले हमारे चैनल से आपको अपडेट किया जाता है। तो सीधा सीधा हम notification पे चलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती मांगी गई है। आपको हम पूरे डिटेल में यहाँ पे बताने वाले हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हम वैकेंसी की डिटेलमेंट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय समूह ग की वैकेंसी यहाँ पे दो सौ अड़सठ रखी गई है और इसका पे बैंड जो है सैलरी तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ व ग्रेड पे बयालीस सौ से यहाँ पे लेवल सिक्स पैंतीस हज़ार चार सौ और पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपया तक रखा गया है। दूसरा आप देख सकते हैं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक समूह ग की भर्ती में चार सौ उनचास पद है। इसका पे बैंड जो है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ तक है और ग्रेड पे अट्ठाईस सौ, ये लेवल पाँच का जॉब है। आपको यहाँ पे आपकी सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ से बिरानवे हज़ार तीन सौ तक रहने वाली है। इसके अलावा तीसरा जो है आपका पुलिस सहायक उप निरीक्षक है। पुलिस सहायक उप निरीक्षक का वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना है, दो सौ चार है और पे बैंड इसका बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ है और ग्रेड पे अट्ठाईस सौ रहेगी इसका। लेवल पाँच का ये जॉब है, उनतीस हज़ार दो सौ से आपका पे रहेगा बिरानवे हज़ार तीन सौ तक। ये आपका टोटल वैकेंसी हो गया। यानी टोटल जो वैकेंसी है आपकी, टोटल वैकेंसी आप देख सकते हैं यहाँ पे नौ सौ इक्कीस टोटल वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी जो है, टोटल पद की संख्या नौ सौ इक्कीस है। इसके अलावा हम अब आगे बात करते हैं कि विवरण यहाँ पे दिया गया है कि किस कैटेगरी में कितना वैकेंसी दी गई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपको अनारक्षित यानी जनरल का एक सौ चौदह वैकेंसी है, एक सौ चौदह सीट सीट जनरल के लिए रखा गया है। उसके बाद ई डब्ल्यू एस, जिसको आप आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग कहते हैं, उसके लिए पच्चीस सीट रखा गया है, आरक्षित किया गया है। और अन्य पिछड़ा वर्ग जो है, आप जिसे आप ओबीसी बोलते हैं, इसके लिए 71 पद रखा गया है। अनुसूचित जाति एस आपका यहाँ पे एससी के लिए चौवन पद और एसटी के लिए आपका चार पद रखा गया है। यानी टोटल जो पुलिस उपनिरीक्षक में टोटल जो आरक्षित पद है आपका गोपनीय विभाग का, वो टोटल दो सौ अड़सठ है यहाँ पे, जो आप ऊपर देख चुके हैं कि दो सौ अड़सठ जो पहला है उप निरीक्षक, पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय का यहाँ पे दो सौ अड़सठ है, उसका डिटेलमेंट है। उसी तरह से आपके स्क्रीन पे देख सकते हैं आप लिपिक के लिए जो क्लर्क के लिए है उसका यहाँ पे चार सौ उनचास पद का यहाँ पे डिटेलमेंट है इसका। उसके बाद आप देख सकते हैं गाँव में पुलिस सहायक उप निरीक्षक जो लेखा से संबंधित है उसके लिए यहाँ पे दो सौ चार वैकेंसी है, टोटल सीट है। उसके लिए यहाँ पे डिटेल में दिया गया है कि किस कैटेगरी को कितना वैकेंसी आरक्षित किया गया है किसके लिए। उसके अलावा हम आगे बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप फॉर्म कब से अप्लाई करेंगे, आपके लिए क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए, क्या शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, इन सारी चीज़ों की बात करें तो सबसे पहले बता दूं कि आपको शैक्षणिक योग्यता कम से कम आपका बैचलर डिग्री तो होगा ही। साथ में डिटेल में बात करेंगे कि क्या क्या एलिजिबिलिटी है शैक्षणिक योग्यता में, लेकिन सबसे पहले बता दूं कि बैचलर डिग्री यानी स्ट्रीम आपको होना ही चाहिए। साथ में हम पहले सबसे पहले फॉर्म का डेट देख लेते हैं, कब से कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा प्रारंभ होने की तिथि सात जनवरी 2024 से आप फॉर्म भरेंगे और अंतिम तिथि जो है फॉर्म अप्लाई करने का 28 जनवरी 2024 रखी गई है। साथ में शुल्क जमा समायोजन यानी फी आप जो पेमेंट कर सकते हैं तीस एक 2024 तक। जी हाँ, आपका जनवरी में फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, आप इस फॉर्म को अवश्य भरेंगे और आप अगर तैयारी करें तो बहुत अच्छा मौका है। सीधे सीधे हम आगे चलते हैं कि आगे क्या बताया गया है इससे रिलेटेड। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपको चार सौ रुपया आपका फ़ी रखा गया है। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क चार सौ रुपया रखे गए हैं। यानी आप देख सकते हैं यहाँ पे कि किसी के लिए छूट का प्रावधान नहीं किया गया है। जी हाँ, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी के लिए अलग से बातें नहीं की गई है फी में, यानी सीधा सीधा आपको चार सौ रुपये सभी के लिए रखा गया, यानी किसी को छूट नहीं दिया गया, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, सबके लिए समान पेमेंट यानी फी रखा गया है, एप्लीकेशन फी। उसके अलावा हम देख लेते हैं आगे कि सबसे पहला है पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता होना चाहिए। साथ में बताया गया है कि कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन तथा कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकन होना चाहिए। जी हाँ, यह है पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद के लिए। उसके अलावा इसमें बताया गया कि न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी आंसू लिपि श्रुति लेख उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे आँसू लिपि सुरीति लेख भी लिखना है। साथ में अगला पॉइंट है कि भारत सरकार भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नाइलिट सोसाइटी पूर्व में डोयक सोसाइटी से कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त करना, कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। जी हाँ, कंप्यूटर से रिलेटेड रिलेटेड भी आपको कम से कम ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। उसके अलावा दूसरा जो पद है आपका उप निरीक्षक लिपिक यानी क्लर्क डिपार्टमेंट का, उसके लिए क्या डिमांड की गई है अर्हता की, तो देखिए यहाँ पे भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय में स्नातक उपाधि, ये तो कंप्लीट है कि स्नातक उपाधि सबके लिए है। साथ में कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन और कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकन, यानी इसमें भी आपका टाइपिंग रखा गया है। अगला जो पद है, तीसरा पद है आपका पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा विभाग का है। इसके लिए देखिए तो इसमें भी आपका बैचलर डिग्री चाहिए। साथ में यहाँ पे बताया गया है कि कम से कम पंद्रह शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन और यहाँ पे ये मांगी गई है। साथ में भारत सरकार राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक सूचना, यहाँ पे भी आपको ओ लेवल परीक्षा के उत्तीर्ण कंप्यूटर में सफल या समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक मांगा गया है। साथ में तीसरी बातें हम कर लेते हैं। अब हम लिखित परीक्षा की बात कर लेते हैं तो आपको बता दूं कि कुल 400 अंकों की आपकी एग्जाम होगी, कुल 400 अंकों की आपकी परीक्षा होने वाली है। ढाई घंटे का टाइम दिया जाएगा। जी हाँ, ढाई घंटे का टाइम दिया जाएगा। टोटल 200 प्रश्न होंगे आपके यहाँ पे, टोटल 200 प्रश्न होंगे, यानी चार सब्जेक्ट, यानी प्रत्येक सब्जेक्ट से आपको 50-50 प्रश्न होगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप, सामान्य हिंदी कंप्यूटर ज्ञान से आप 100 अंक का होगा, इसमें 50 क्वेश्चंस होंगे आपके। उसके अलावा सामान्य जानकारी यानी जीके जीएस और करंट अफेयर से भी 50 क्वेश्चन होने वाले हैं आपका। उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपका संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा से भी आपका यहाँ पे 50 क्वेश्चन होगा, 100 अंक का होगा। उसके अलावा आप मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धि लब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा से आपका रीजनिंग से भी यहाँ पे 50 प्रश्न होगा, यानी 100 अंक का होगा। यानी टोटल आपका 400 अंक की परीक्षा होगी। ढाई घंटा का टाइम दिया जाएगा, समय पर्याप्त है। साथ में आपकी सारी सब्जेक्ट अच्छी रखी गई है, इसमें इंग्लिश नहीं शामिल किया गया है। तो चलिए देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। तो आपको बता दूं उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शारीरिक मानक परीक्षण फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीएसटी के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊंचाई क्या रखी गई है तो निम्न अन्य पिछड़ा वर्ग सामान्य यानी जनरल और ओबीसी अनुसूचित जाति यानी एससी पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक सेंटीमीटर, अनुसूचित जनजाति और पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम एक सौ छप्पन सेंटीमीटर यहाँ पे आपका हाइट रखा गया है। साथ में हम देखते हैं कि सीना की बात करें तो आप सीना में देख सकते हैं आपके चेस्ट में 77 सेंटीमीटर बिना फुलाए और कम से कम बिरासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद, और ये है ओबीसी और जनरल और एससी के लिए, एसटी के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि 75 सेंटीमीटर बिना फुलाए और 80 सेंटीमीटर फुलाने के बाद ये आपका फिजिकल मेजरमेंट होने वाला है। कम से कम 5 सेंटीमीटर आपको फुलाने पड़ेंगे। साथ में महिला अभ्यर्थियों के लिए कम से कम न्यूनतम ऊंचाई रखा गया है। आप देख सकते हैं कि 150 सेंटीमीटर कम से कम वजन रखा गया है, 140 सेंटीमीटर, 150 सेंटीमीटर जो ऊंचाई रखी गई है वो जनरल, ओबीसी और एससी के लिए। साथ में एसटी के लिए आप देख सकते हो ऊंचाई कम से कम 145 सेंटीमीटर रखा गया है यहाँ पे। तो लगभग हमने उसके बाद जब आप सबसे पहले आप रिटर्न निकालेंगे, फिर आपका फिजिकल मेजरमेंट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका आ जाएगा कंप्यूटर टंकन, जो यहाँ पे टाइपिंग की टेस्ट होगी आपकी, जो हमने बताया पहले कि जितने टाइपिंग की टेस्ट है वो सारी टाइपिंग की टेस्ट होगी। जब आप उसमें सफल होंगे फिर आपको टाइपिंग में सफल होने के बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा और आप सिलेक्टेड होंगे वो कैंडिडेट जो इन सारी परीक्षाओं में सफल होंगे। तो आपको बता दूं कि आपके लिए बहुत अच्छा मौका है। आप अगर बैचलर डिग्री प्राप्त कर चुके हैं, आपकी टाइपिंग अच्छी है, आप जाके फॉर्म भरिए। साथ में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Kaushik G.S Academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए चैनल काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। चाहे वो किसी भी जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन हो या किसी भी जॉब का new vacancy notification आया हो, कोई भी अपडेट हो, सारी चीज़ें हमारे चैनल से आपको सबसे पहले बताया जाएगा। चलिए किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद सभी साथियों को।